Welcome to your own channel jai mahadev academy e learning program. स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल जिसका नाम jai mahadev academy e learning online platform है। मुश्किलों में भी आगे बढ़ना सीखो, टेढ़े हालातों में तुम भी बिगड़ना सीखो। मुश्किलों में भी आगे बढ़ना सीखो, टेढ़े हालातों में तुम भी बिगड़ना सीखो। बावजूद इसके कि तुम्हारे ताकत ना हो, समुंदर की लहरों से तुम भी लड़ना सीखो। जिद्दीपन तुम्हें बदनाम ज़रूर करेगी, पर आखिर जिद से ही तुम्हें कामयाबी मिलेगी। आखिर ये छह लाइनें हमने क्यों बोली? ये लाइनें जिसकी भी लिखी हो, वैसे बताया जाए तो मैंने खुद ही लिखा है इस चैप्टर के रिगार्डिंग, क्योंकि आपके कुछ चैप्टर्स ऐसे होते हैं जो मोटिवेट करते हैं और लिटरेचर में ऐसे तमाम चैप्टर हैं जो आखिर हमें लाइफ में जीने का तरीका, लाइफ में आगे बढ़ने का तरीका, सफलता हासिल करने का तरीका लिटरेचर के अंदर, चाहे वो हिंदी हो चाहे वो इंग्लिश हो, लिटरेचर के अंदर ऐसी चीज़ें देखने को मिलती हैं। तो वहीं पर जब हमने इस चैप्टर को सोचा तो हमने इस चैप्टर को के ऊपर ये छह लाइनें ज़रूर लिखी हैं। ये चैप्टर की लाइनें मैंने खुद ही अपने आप से सोच करके लिखी कि आखिर क्यों नहीं हम आगे बढ़ते हैं। और हमने ये जो जो लाइनें बोली हैं कि मुश्किलों में भी आगे बढ़ना सीखो। मुश्किल है, आगे बढ़ेगा वही जो मुश्किलों को सामना करेगा। आसानी से अगर सफलता, आसानी से अगर हमें कामयाबी मिल जाती तो इस दुनिया का हर एक इंसान I S, P C S, doctor, engineer होता। तो फिर हमें ये छोटे बड़े लोगों में फ़र्क कैसे हमें पता चलता है कि कोई बेचारा रिक्शा चलाता है, कोई जो है, जो है दुकान चलाता है, कोई परचून की दुकान, कोई पान की दुकान रखता है। क्यों? शायद उन्होंने मुश्किल हालातों में आगे बढ़ने के सीख नहीं ली। और ये सीख कहाँ से मिलती है? कहीं और से नहीं, कोई नहीं सिखा पाएगा। ये आपका खुद का विल पावर होता है जो आपका डिटर्मिनेशन कहलाता है, या सेल्फ कॉन्फिडेंस जो होता है, ये सारी चीजें। If you just got to know, अगर आप अपने विल पावर, अपने कॉन्फिडेंस को समझ गए, it means you are on the right path of the success of life. Life की सफलता के मार्ग पर आप चल दिए। But you have to understand that each and everybody when was sent to this world by God, so he has some potential. बिना पोटेंशियल, बिना किसी क्षमता के इस दुनिया में किसी भी व्यक्ति को भेजा नहीं जाता। बट जो सफल होते हैं वो सिर्फ अपनी क्षमता को जानकर सफल जाते हैं। आपके अंदर भी है। If you could not know, अगर आप नहीं जान सके, अगर आप नहीं पहचान पाए कि यस हमारे अंदर भी एक फीचर है, एक स्पेशल क्वालिटी है, तो इसका मतलब हम एक आम जिंदगी जीकर रह जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं। हम हर इंसान 90% लोग आम जिंदगी जीते हैं। वो 10% कौन है? वो 10% वही हैं जिन्होंने आगे बढ़ना सीखा, लेकिन ऐसे नहीं, मुश्किलों में भी आगे बढ़ना सीखो। और टेढ़े हालात हैं उसमें तुम भी बिगड़ जाओ, टेढ़े हालात आ रहे हैं तो तुम भी टेढ़े हो जाओ, क्योंकि सीधे पेड़ जल्दी काटे जाते हैं जो सीधी शाखाएं होती हैं, है ना। हाँ, आपकी ताकत नहीं होगी, बावजूद कि तुम्हारे ताकत ना हो, बावजूद कि तुम्हारे ताकत ना हो, लेकिन <coughs> सफलता के लिए तुम्हें बिगड़ना और लड़ना तो पड़ेगा, है ना। और जिद जो होती है हमारी, कभी-कभी लोग कहते हैं बहुत जिद्दी है, आ, मैं बर्बाद कर देगा अपने बाप को, पैसे की बर्बादी ना, कभी दूसरे की नहीं सुनना, तुम्हें बदनामी मिलेगी, हमने इसीलिए लिखा, जिद्दीपन तुम्हें बदनाम करेगी, लेकिन यही जिद आपको आगे भी बढ़ाएगी, आपको सफलता भी दिलाएगी। तो इस बात को ध्यान रखेंगे और आज के इस चैप्टर को स्टार्ट करेंगे, बकवास खत्म करते हैं। अच्छा लगा हो तो एक बार थंब जरूर कर देंगे आप, थंब वाला ठेंगा वाला नहीं, अच्छा वाला थंब करेंगे। तो आज deep water जो कि थर्ड चैप्टर है आपकी फ्लेमिंगो बुक का, जो कि आपके सामने रिप्रेजेंट करने जा रहे हैं, जल्दी से हम स्टार्ट कर दे रहे हैं। This is chapter number third, just a minute, chapter number 3 है ये, ठीक है, deep water है और जिसको लिखा है विलियम ओ डगलस ने, ठीक, deep water ओ डगलस, ठीक है। अबाउट द ऑथर थोड़ा सा देख लेते हैं कि विलियम सी डगलस यहां पर राइटर अपने लाइफ के, अपने चाइल्डहुड के एक्सपीरियंस को इसमें बयान कर रहे हैं और इसमें बताते हैं how to overcome any problem. किसी भी प्रॉब्लम पे सफलता प्राप्त की जा सकती है, because nothing is impossible in the world, because impossible word itself says that I am possible when I am separated. जब मुझे सेपरेट किया जाता है तो मैं खुद अपने आप में पॉसिबल बन जाता हूं, then it is I am possible. जैसे इम्पॉसिबल लिखा जाए, इम्पॉसिबल, ठीक है, तो इसको आप अलग कर लीजिए, I am and then possible. Yes, nothing is impossible in the world. And impossible word was removed from the book by Hitler. Hitler ने अपनी किताब से इस वर्ड को रिमूव कर दिया था। हिटलर आप जानते होंगे, उसने तो अपनी हिटलर गिरी में, हिटलरशिप में सब कहते हैं ना हिटलर हिटलर हिटलर। अगर वो इतना जिद्दी ना होता तो आज दुनिया में फेमस ना होता। मरता तो हर इंसान है, कौन आया इस दुनिया में जो अनंत काल तक जीवित रहेगा, वो भी मरा, चाहे जैसे मरा। लेकिन हिटलर हिटलर जाना गया। आज डिक्टेटरशिप का दूसरा सिनोनिम जो माना जाता है वो हिटलर माना जाता है, जबकि हिटलर एक व्यक्ति का नाम कहते हैं ना, हिटलर गिरी, हिटलर हिटलरी ना दिखाओ, ज्यादा हिटलरी ना झाड़ो। जिद इंसान की बहुत जरूरी होती है। जिद सिर्फ सपने देखने से कुछ नहीं होता। सपने कोई भी अन इम्पॉसिबल सपना आप देखिए, लेकिन वो पॉसिबल आपको बनाना पड़ेगा आपकी खुद से, खुद की जिद से, आपके विल पावर से। सिर्फ सपना देखने से कोई काम नहीं होगा। सपना देखना है तो उसे पूरा करने के लिए आपको दिन रात लगना पड़ेगा। फिर बाद में क्या होता है, परिणाम की चिंता नहीं करना है, परिणाम तो भगवान देता है, लेकिन जिद जरूरी होती है। तो एक पॉजिटिव एस्पेक्ट में इस वर्ड को स्टबर्ननेस बहुत जरूरी है सफलता के लिए। थोड़ी कि किसी भी ऐसी चीज को पा लेना, आप कहोगे हमें जो है ऐश्वर्या राय से शादी करना है, तो ये तो गलत जिद है। जिद सफलता के लिए होनी चाहिए और किसी चीज के लिए जिद नहीं होनी चाहिए। चलिए देखते हैं अबाउट द ऑथर की बात करें तो विलियम डगलस 1890 1980 इस, इस ड्यूरेशन में वो, उन्होंने अपने जीवन काल को गुजारा, मतलब ये वो इतने साल जिए, अठारह सौ अट्ठानवे से लेके 1980 तक रहे, लगभग लगभग आपका बयासी, आई थिंक बयासी साल रहे। वाज बॉर्न इन मेन, ये एक जगह का नाम है मेन, एंड मिनिस्टो, मिनन, सॉरी मिनेसोटा, ऐसे तो वर्ड आते हैं कि मुंह से ही निकलते हैं, जबान लपलपा जाती है, सेंटर फ्रेश खाना पड़ेगा। After graduating with a bachelors of arts, BA करने के बाद in English and economics, economics और इंग्लिश करने के बाद मतलब बीए उन्होंने किया, and he spent 2 years teaching high school in Yakima. Yakima में 2 साल उन्होंने हाई स्कूल टीचिंग का काम किया। And however he got tired of this, हालांकि वो थक गए इस काम से और आगे वो कंटिन्यू नहीं कर पाए, लेकिन टीचिंग मेरे हिसाब से this is the best profession in the world. दुनिया में टीचर नहीं है तो कुछ नहीं है, टीचर ही सब कुछ पॉसिबल करता है। टीचर से ही कौन ऐसा व्यक्ति है जो टीचर से होकर नहीं गुजरा? जितने भी सफल व्यक्ति हैं बिना टीचर के वो सफल नहीं हो सकते। हाँ, मुकेश अंबानी को मत मिला देना, जो बिजनेसमैन है, बिजनेस आपकी टीचिंग से नहीं आती है, बिजनेसमैन दिमाग से आ जाती है और उसके लिए आपको टीचर की ना कोई मेंटोर की आवश्यकता हो सकती है। चाहे तो आप ऐसे भी बिजनेसमैन बन सकते हैं, लेकिन जितने भी सफल डॉक्टर हैं, इंजीनियर हैं, साइंटिस्ट हैं, सब कहीं ना कहीं किसी ना किसी टीचर से होकर गुजरे होंगे। So each and every one, uh, goes through teachership, मतलब टीचिंग और टीचर, हर एक व्यक्ति टीचर से कहीं ना कहीं होकर गुजरता है, बिना टीचर के कोई व्यक्ति पढ़ लिख नहीं सकता। तो टीचर या teaching is the best profession according to me. What do you think? It's your own wish, it's your own uh, thought, whatever. However, he got tired of this and decided, तो उन्होंने निश्चय किया to pursue a legal career. उन्होंने लीगल करियर मतलब एडवोकेसी करना शुरू किया। He met Franklin D. Roosevelt at Yale and became an advisor and friend to President. President जो कि थे फ्रैंकलिन रूजवेल्ट, उनके वो दोस्त बन के कई सालों तक उन्होंने उनका साथ दिया एंड उनके एडवाइजर, एक सलाहकार के रूप में उन्होंने काम करना शुरू किया। ठीक है, just, uh, Douglass was a leading advocate, एक लीडिंग एडवोकेट थे, एक मुख्य एडवोकेट थे, एक र, मतलब लीडिंग का मतलब होता है मुख्य, जो मेन होता है, चीफ होता है, उसे आप लीडिंग कह सकते हैं। Leading advocate of individual rights. Individual rights का मतलब जो हमारे फंडामेंटल अधिकार होते हैं, हमारे आधारभूत जो अधिकार है, आधारभूत कुछ कर्तव्य भी हैं, सिर्फ अधिकार ही नहीं है। सो ही रिटायर्ड इन 1975, उन्होंने रिटायरमेंट लिया 1975 में, with a term lasting 36 years, लगभग 36 सालों तक उन्होंने सेवा करी। विद अ टर्म, टर्म का मतलब है टेन्योर, टेन्योर का मतलब होता है कि, अम, जिस, अ, समय काल पर कोई व्यक्ति किसी पद पर आसीन रहता है उसे टर्म कहते हैं या टेन्योर कहा जाता है। Lasting 36 years and remains longest serving justice in the history of the court. और ये सबसे ज्यादा किसी भी कोर्ट में एक जज के तौर पर काम करने वाले व्यक्तियों में से शुमार हैं। द फॉलोइंग एक्सर्प्ट, ये एक एक्सर्प्ट है, एक्सर्प्ट का मतलब ऑलरेडी हम कई बार बता चुके हैं, एक उद्धरण को बोला जाता है, जो मतलब कि किसी एक बड़े पार्ट का छोटा सा हिस्सा निकाल लेना, उसे ही हम एक्सट्रैक्ट भी कहते हैं। इज टेकन फ्रॉम, उनकी एक पूरा कलेक्शन, एक, एक, एक ये वर्क था, ऑफ मेन एंड माउंटेन्स, उनका एक कलेक्शन था ये, उसमें से आपका ये चैप्टर कुछ दो तीन पेज आपको दे दिए गए पढ़ने के लिए by William Douglas, and it reveals how as a young boy William Douglas nearly drowned in the swimming pool. और ये रिवील्स करता है, ये शो करता है कि किस तरीके से जो है विलियम डगलस जो है स्विमिंग पूल में डूबने वाले थे, उनका चाइल्डहुड एक्सपीरियंस, उनका चाइल्डहुड फियर के बारे में इसमें हम लोग पढ़ेंगे। आगे चलते हैं। In this essay he talks about his fear. इस एसे में उन्होंने किसके बारे में बात करी है? Fear of water and thereafter how he finally overcame. उन्होंने पानी के डर, जिसे हम एक्वाफोबिया भी कहते हैं या फिर आप, हम्म, क्या बोलते हैं, एक और है हाइड्रोफोबिया भी कहते हैं। तो फियर ऑफ वाटर की बात करी है। Notice how the autobiographical part of the selection is used to support his discussion of fear. चलिए ये बात हो गई कि नोटिस करिएगा how the autobiographical part of this selection is autobiographical part selection जो आपको दिया गया है, एक ऑटोबायोग्राफी उन्होंने लिखी थी अपने, अपनी लाइफ के ऊपर, इसका नाम था of men and mountains. The selection is used to support his discussion of fear. तो देखिएगा किस तरीके से उनके डिस्कशन ऑफ फियर को वो सपोर्ट कर रहा है। ये पूरा चैप्टर जो है कैसे उनके इस पूरे फियर को सपोर्ट करता है, मतलब ये दिखाता है कि हाँ वाकई में, अ, वो डरे होंगे और किस तरीके से उन्होंने उस डर पर विजय प्राप्त करी। ठीक है, चलिए आगे अगर बढ़े हम तो ये कुछ वर्ड्स आपके सामने आएंगे, 1 2 3 4 5 6 7 8, ये एक्सप्रेशन हैं। किसी भी चैप्टर के स्टार्टिंग में 4 5 6 एक्सप्रेशन दिए हैं आपके पहले ही पेज पे। पेज नंबर अगर आप चाहें तो पेज नंबर 23 को आप देख सकते हैं। पेज नंबर 23 पे एनसीईआरटी बुक में आपको ये मिल जाएगा। सो टीचरस, मिसएडवेंचर्स, सबड्यूड माय प्राइड, इसके क्या मतलब निकलते हैं जैसे जैसे चैप्टर में आएगा वैसे वैसे इसके मतलब बता देंगे। फिलहाल पहले ही आपके पैराग्राफ में ट्रीचरस वर्ड है जिसका मतलब होता है डेंजरस, ठीक है, इसका मतलब होता है डेंजरस, या फिर चीट मतलब धोखेबाज, हिंदी में आप कह सकते हैं धोखेबाज, ठीक है। हम्म, बहुत ही टीचरस थी, क्या थी। और मिस एडवेंचर का मतलब होता है एक्सीडेंट, एक्सीडेंट का मतलब मिस हैपनिंग, एक्सीडेंट या मिस हैपनिंग, ठीक है, ये हो गया मिस हैपनिंग या एक्सीडेंट और मिस एडवेंचर के। सबड्यूड माई प्राइड जैसे आएगा, हम इसको भी बता दें क्योंकि यहां तक हम पढ़ा सकते हैं आज की इस वीडियो में। सो सबड्यूड माई प्राइड का मतलब हो गया है, अ, कंट्रोल माई प्राइड। प्राइड का मतलब यहां पर थोड़ा सा घमंड या गर्व की बात है, उसको कंट्रोल किया, वश में करना। सबड्यू का मतलब होता है किसी भी चीज को बराबर समतल कर देना, बराबर, जैसे लड़ाई झगड़ा है उसको सबड्यू कर दिया है ना, किसी की फीलिंग है उसको सबड्यू कर दिया, कोई रो रहा है उसको पेटिट करके ऐसे तो मुन्ना मुन्ना ना ना रो मत, ऐसे तो करके उसे सबड्यू कर दिया, उसे सबड्यू कहा जाता है, ठीक है। ये तीन फ्रेज तक हम पढ़ाएंगे आज, तो इसलिए हमने आपको लिख दी। आगे चलेंगे, अगर आगे, आगे आएगा तो हम बता देंगे। स्टार्ट होगा आपका चैप्टर यहां से, it had happened when I was 10। ये क्या बात है, कब की बात है? जब मैं 10 साल का था, 11 ईयर का था या 10 साल का था, ये तब हुआ था मेरे साथ। I decided to learn swimming, मैंने स्विमिंग डिसाइड करा कि मुझे स्विमिंग सीखनी है, मेरी विश थी, मेरी इच्छा थी। हमारे मन में ऐसी विश और इच्छाएं होनी चाहिए। अगर विश और इच्छा नहीं है आपके मन में तो फिर क्या करोगे जीवन में? जीवन में इच्छा विश नहीं रखोगे तो फिर क्या करोगे? आए हो, खाए हो, भरो और सुबह सुबह जाओ, बस वो हो गया। नहीं, this is not enough for living. जीवित रहने के लिए या जिंदा रहने के लिए एज अ ह्यूमन बीइंग सिर्फ इतना काफी नहीं है। ये काम तो जानवर भी करते हैं, पैदा हुए उसके बाद खाया, किसी ने दे दिया, उसके बाद सो गए, कहीं पर भी सो गए। तो ये लाइफ नहीं होनी चाहिए ह्यूमन बीइंग की। ह्यूमन बीइंग की life must be full of risk, adventures. जब हमें एडवेंचर्स रिस्क मिलते हैं तो हमें किक लगती है। क्या लगती है? किक लगती है। सलमान खान को देखा किस तरीके से वो किक लेते हैं, किक जरूरी है, पता है लाइफ का इंपॉर्टेंस सभी पता चलेगा जब आप मरने से बचेंगे, कई बार आपके एक्सीडेंट होंगे तब आपको पता चलेगा yes this is the life, we have to save it. और इसे इस तरीके से बर्बाद नहीं करना है जैसे कि हम स्पेंड करते चले आ रहे हैं। ऐसा लग रहा है life is for granted, life granted नहीं है। We are given this life to do something, to do something better, good और बेस्ट, व्हाटएवर। कुछ अच्छा करने के लिए हमें यहाँ पर भेजा गया है, ह्यूमैनिटी के लिए, समाज के लिए, परिवार के लिए, अपने लिए नहीं कहा गया है कि अपने लिए तुम जियो, ठीक है। तो there was a pool at Y M C A. Y M C एक जगह है, एक पूल है वहां पर, इन याकीमन रिवर है, that offered exactly the opportunity. तो ये जो मेरी विश थी ये यहाँ पर पूरी हो सकती थी। यहाँ पर मुझे एक अच्छी खासी अपॉर्चुनिटी प्राप्त हुई। क्यों? क्योंकि वहां पर एक वाई एम सी ए याकीमा जो है, या वाई एम सी ए जगह पर एक पूल बना है, और पूल पर मैं सीख सकता था स्विमिंग। तो मैंने सोचा कि यार चलो स्विमिंग सीखते हैं। द याकीमा रिवर, याकीमा नाम की एक रिवर है, वाज ट्रीचरस। जो याकीमा रिवर है वो कैसी ट्रीचरस? अभी हमने आपको ट्रीचरस का मतलब बता दिया, धोखेबाजी है। इस रिवर के अंदर दिखती तो बड़ी शरीफ है, हलल हलल करके खमा जाएगी अपने अंदर, तो पास न जाए। ये कौन कहता था? The mother continually warned against it. माँ ने मुझे हमेशा ही इसके अगेंस्ट जो है वार्न किया, चेतावनी दी, बेटा उधर मत जाना, निगल लेगी। हाँ यकीमा, यकीमा माँ, माँ देख लो, यकीमा माँ लगा हुआ है। And kept fresh in my mind the details of each drowning in the river. और हमेशा उन्होंने मुझे जो है आ, आ, क्या नाम, हमेशा ही उन्होंने मुझे आ, सचेत किया कि इस रिवर में बहुत से लोग डूब चुके हैं। भाई आपने देखा होगा कई गंग, कई बार गंगा नदी में लोग जा रहे थे, खेलते खेलते चले गए, स्वाहा हो गए, ओम नमः शिवाय। क्यों? क्योंकि भाई मजाक हर जगह अच्छा नहीं लगता है और हर चीज सोच समझ के करनी चाहिए। अब बेचारा सोचे तीन फीट है, वो पता चला वो जो है तीस फीट निकली वहां पर गंगा नदी, हलल हलल हो गई, नहीं आया तैरना तो कोई नहीं। लेकिन इसका यह मतलब नहीं कि हमें कुछ करना नहीं चाहिए। आप खतरों से खेलें, लेकिन खतरे को ध्यान में रखकर कि किस हद तक खतरा है इसमें, इसको भी खतरों से खेलेंगे नहीं तो खतरों से लड़ेंगे कैसे, और खतरों से लड़ेंगे नहीं तो खतरों से जीतेंगे कैसे, और जीतेंगे नहीं तो आगे बढ़ेंगे कैसे, और बढ़ेंगे नहीं तो हमारे जीवन का जो एकमात्र उद्देश्य है वो पूरा कैसे होगा, ये भी तो बात है। तो ये बात आ गई कि mother continually warned against it and kept fresh. उन्होंने हमेशा मेरे माइंड में ये चीज फ्रेश रखी, हमेशा तरोताजा, मतलब, मतलब ताजा रखती थी कि देखो इसमें बहुत से लड़के डूब चुके, तुम मत जाना उधर, नहीं तुम हमारे एक तो बिटुआ तुम और डूब जाओ तो हम क्या करेंगे। उनकी माँ ने ऐसा उनको समझा दिया, ड्राउनिंग हर एक व्यक्ति के बारे में उन्होंने बताया। उसके बाद अगर कहें बट या, यामी, अ, जो वाई एम सी ए पूल है वो सेफ था, वो इतना गहरा नहीं था। It was only 2 और 3 फीट डीप, वो सिर्फ एक, दो या 3 फीट गहरा था, लेकिन एक तरफ और 2 और 3 feet at the shallow end, जो शैलो एंड था, जो छिछला था, छिछलापन जिधर था वो सिर्फ 2 या 3 फीट ही गहरा था। छिछलापन का मतलब होता है हल्कापन। अ, शैलो वर्ड के ऊपर एक कहा, कहावत है, हम आपको बता दें, नोट कर लेना। आपने सुना होगा अधजल गगरी छलकत जाए, है ना, आपने सुना होगा अधजल गगरी छलकत जाए, जो खाली मटके होते हैं वो आवाज बहुत करते हैं ना। तो क्या इसको आप इंग्लिश में जानते हैं? नहीं जानते तो आप जान लीजिए। इसको आप इंग्लिश में क्या कहते हैं बेटा? बहुत ही बेहतरीन कोटेशन है और हमेशा जो है किसी को भी ताने मारने के लिए आप इसका प्रयोग कर सकते हो। और इंग्लिश में तो खास तौर से कर लीजिएगा, काहे का, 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 का समझ में आता, किसी का नहीं समझ आता अंग्रेजी, ओके मतलब करने के लिए। मतलब अब इंग्लिश में देखिए, deep river, deep rivers move with silent majesty. हमें याद आ गई इसलिए बता दिया, आदत है कहीं वर्ड से कुछ याद आता है उसमें हम घुस जाते हैं प्रॉपरली, मजा आता है। Deep rivers move with silent majesty, silent majesty. Shallow brooks are noisy, shallow brooks, brooks are noisy. ये इसकी पूरी एक कहावत है। वैसे इसकी एक छोटी सी कहावत भी है कि, अ, empty vessels make a loud sound, वो छोटी सी है। उसके, उसके अलावा एक ये भी है, इसको भी कहा जाता है। इसका आप समझ सकते हैं कि deep rivers move with silent majesty, जो गहरी नदियाँ होती है ना वो शान शौकत चुपचाप बहती हैं, हलल हलल, मतलब चुपचाप बहती हैं। मैजेस्टी कैसे उनकी होती है, शान और शौकत उनकी कैसी होती है, साइलेंट होती है, वो किसी से कुछ नहीं कहती है। क्यों नहीं कहती पता है? क्योंकि बहुत गहरी होती है और इसलिए आवाज नहीं करती है। जो ज्ञानी होता है वो चुप रहता है। और शैलो ब्रूक्स जो होती है, छोटी छोटी नदियाँ, ब्रूक्स का मतलब भी यहाँ पर नदियाँ, वाटर बॉडी, तो जो शैलो होती हैं, छिछली नदियाँ, आर नॉइजी, वो शोर करती हैं। जो, जो ज्यादा उछले के सामने चुप रहो। अगर आप अपने आप को वैल्यूएबल, इंपॉर्टेंट और एजुकेटेड समझते हैं, so it is the best tool before the fool to keep cool, it is the best tool to keep cool before the fool. ये मेरे द्वारा बनाई गई है कोट कि अगर मूर्खों से लड़ना है तो चुप रहना सीखो। This is the best tool to keep cool before the fool. बेवकूफों के सामने, मूर्खों के सामने कूल रहो, शांत रहो, चुप रहो। अकॉर्डिंग टू मी। गलत है, गलत है तो बेटा कुछ भी कमेंट कर देना अगर कुछ समझ में आ रहा हो तो। तो शैलो वर्ड से हमें ये आई थी, हमने बता दिया। And while it was 9 feet deep at the other, दूसरे एंड पर क्या थी बेटा, 9 डीप फीट थी, नाइन डीप, सॉरी 9 फीट जो है गहराई थी। At the other the drop was gradual. I got a pair of water wings and went to the pool. मुझे वाटर विंग्स मिले, वाटर विंग्स मतलब वो हाँ पैरों में नहीं पहने जाते हैं, वो तैरने के लिए पंजे लंबे लंबे से होते हैं ना, तो वो मुझे मिले। फिर मैं उसे पहन करके वाटर पूल की तरफ जो है went to the water pool, वहां पर बैठा। पूल मतलब तालाब की तरफ गया। वहां तालाब नहीं, वो गांव वाला नहीं समझ लेना, तालाब जैसे आपने देखा होगा बड़े बड़े शहरों में वो स्विमिंग पूल बनाए जाते हैं एंजॉयमेंट के लिए, है ना, तो वो वाला तालाब। I hated to walk naked into it and show my skinny legs. मुझे बड़ी नफरत थी। I hated to walk naked. Naked का मतलब क्या होता है बेटा? बिना कपड़ों का, नंगा फुंगा, है ना। मुझे बड़ी नफरत थी, मैं, मैं बिना कपड़ों के यार नहीं जाना चाहता था। और क्योंकि मेरे पैर और हाथ जो है कैसे थे, मेरी तरह थे, मतलब स्किनी थे, मतलब लकड़ी, मतलब हड्डीदार, पतले दुबले थे हमारी तरह बेचारे। विलियम वर्ड्सवर्थ भी ऐसे ही थे उस टाइम पर, बड़े हो गए वो फूल आ गए। माई स्किनी लेग्स, मैं अपने स्किनी लेग्स को इस तरह से नहीं बताना, मतलब दिखाना चाहता था, इसलिए मुझे बड़ी नफरत थी, मैं कपड़े नहीं उतारूंगा। बहुत से लोग होते हैं जिन्हें शर्म आती है, हाँ आनी भी चाहिए, शर्म हया बहुत जरूरी है। But I subdued my pride and did it, लेकिन मैंने अपने प्राइड को सबड्यू किया, मतलब मेरे अंदर जो एक फील आ रहा था कि नहीं मैं कपड़े नहीं उतारूंगा, नहीं मैं कपड़े नहीं उतारूंगा, उसको मैंने दरकिनार किया और मैंने कपड़े उतारे। मुझे करना पड़ा क्योंकि कपड़े पहनकर आप तैर नहीं पाएंगे, उतनी कंफर्टेबली तैर नहीं पाएंगे। तैरने को क्या आप पूरा लिहाफ ओढ़ के जो है आप डूब जाइए, डूबने लगोगे तुम लिहाफ का पूरा पूरा, हाँ कपड़े क्या पूरा पूरा लिहाफ ले करके तुम तैरने लगो जब डूबने लगोगे फिलहाल। लेकिन कंफर्टेबली और फ्रीली और इजीली अगर आपको तैरना है तो आप जितने कम कपड़े पहने उतना बेहतर है। स्विमिंग सूट आपने सुना होगा, स्विमिंग सूट पहन के लोग तैरते हैं। फ्रॉम द बिगिनिंग, शुरुआत से ही, from the beginning however I had an aversion, हालांकि मुझे एक नफरत थी, एवर्जन का मतलब बेटा नफरत होती है। However I had an aversion, I had a like, जैसे आप कहें मेरे, मेरी एक पसंद थी, तो मेरी एक नफरत थी, मेरी एक घृणा थी, मेरी एक नापसंद थी, एवर्जन टू द वाटर, पानी से। When I was in it, जब मैं उसके अंदर होता था। This started when I was 3, ये कब प्रारंभ हुआ? जब मैं 3 साल का या 4 साल का था। Old and father took me to the beach in California. California नाम की एक जगह, वहां पर बीच पर ले गए मुझको। कहां पर ले गए? बीचों बीच में नहीं ले गए बेटा, बीच पर ले गए। बीच का मतलब क्या होता है? किनारा, समुद्र का किनारे को बीच कहते हैं। एक बीच और होता है जो हिंदी में यूज करते हैं, उसका मतलब होता है मिडिल, ठीक है। और भी होता है उसका मतलब होता है अमंग, बाद में बताएंगे क्या होता है। बहरहाल बीच का मतलब हो गया किनारा ऑफ द सी।
सी का जो किनारा हो गया उसे हम बीच कहते हैं। शोर भी बोल सकते हैं बेटा, एक स्पेलिंग इसके लिए और लिख सकते हैं शोर, ये सिनोनिम है। एक एक स्पेलिंग और होती है बैंक, लेकिन बैंक का प्रयोग हम रिवर के लिए करते हैं बेटा, ठीक है। सी शोर आपने एक साथ बोला होगा तो सी के साथ शोर करिए, समुद्र होगा तो बीच लिख लीजिएगा, ठीक है। है सब लग, अ, सब कुछ वही, लेकिन अंग्रेजी है, क्या करोगे इसमें, कोई कुछ कर थोड़ी सकता है। चलिए, he and I stood together in the surf, हम दोनों ही उस सर्फ के पास खड़े थे जहां घुमावदार पानी आ रहा था। And I hung on to him, मैं उनको एकदम चिपका हुआ था। येट फिर भी the waves knocked me down and swept over me, फिर भी लहरें आई, गप से हम दो, हमको अंदर लिया, हम छोटे से थे, हम अंदर गुड़प हो गए, पानी के अंदर डूब गए। I was the waves knocked me, उन्होंने मुझे, वेव्स ने क्या किया, जो लहरें आई पानी से, knocked me down. Knock down का मतलब होता है झटका मार के गिरा देना, इसको हम लोगों ने फ्रेजल वर्ब में पढ़ा था, याद होगा आपको। Knock me down and swept over me, और मेरे ऊपर से बह गए, स्वेप्ट ओवर, स्वीप ओवर नहीं, swept over, this is the second form, past indefinite use हुआ है। अब मेरे ऊपर से बह गई, I was buried, मैं एकदम गड़ गया। अब यहाँ I was buried हो गया, अब बच्चा गया I was buried, मैं गड़ गया, तो गड़ना तो सब जमीन में होता है, यहाँ पर सेंस निकाल लीजिए। I was buried in water, मैं पानी में पूरी तरीके से डूब गया। अब डूबने के तो ड्रोन कहते हैं, लेकिन यहाँ बरीड लिखा, अरे तो क्या हुआ, सेंस तो कह रहा ना वही, तो इंग्लिश है, इसको इंग्लिश के हिसाब से पढ़ना बेटा। तो बरीड का मतलब गड़ना होता है जमीन के अंदर, लेकिन यहाँ पर लिखा है बरीड इन वाटर, पानी में कहते कोई गाड़ा जा सकता है, पानी अपन से हट जाए, लेकिन यहाँ सेंस कह रहा है ड्रोन, मैं पूरी तरीके से ड्राउन हो गया। माई ब्रीथ वाज गॉन, मेरी जो, जो, अ, सांसें थी वो चली गई, कहाँ चली गई, खाला जी के घर, मतलब चली गई, मतलब मेरी सांसें जा रही थी। एंड I was frightened, मैं पूरी तरीके से डर गया। एंड फादर लॉफ्ड, मतलब यहाँ हम डूबे जा रहे, मरे जा रहे हैं, वो अब्बा हमारा हंसे जा रहा, हंसे जा रहा, हंसे जा रहा, अब क्या करा जाए। पापा को पता नहीं था, अंदाजा नहीं था कि इसको डर लग रहा है। पापा हंसे जा रहे थे, पापा हंसे जा रहे थे, but there was terror in my heart, मेरे हार्ट में, मेरे दिल में एक आतंक, एक डर बैठ गया। टेरर, टेरर का मतलब एक डर बैठ गया। At the overpowering force of the waves, at the overpowering force of the waves, जो ओवर पावरिंग फोर्स था, मतलब अति विशालकाय सर्वशक्तिशाली, ओवर पावरिंग मतलब सर्वशक्तिशाली, इतना शक्तिशाली जो उसका प्रभाव था वो मुझे डरा रहा था। उन लहरों का जो ओवर पावरिंग फोर्स थी, इतनी ज्यादा ओवर पावरिंग फोर्स थी, वो मेरे हार्ट में जाकर बैठ गई, समा गई। My introduction to the YMCA pool revived unpleasant memories and stirred childish fears. My introduction to the YMCA pool, YMCA pool जो था वहां पर, वो मेरा इंट्रोडक्शन किस तरह से हुआ स्विमिंग पूल में। उसने जब मैं गया YMCA pool, swimming pool में, तो उस वहां जाने पर रिवाइव्ड हो गई। क्या रिवाइव्ड हो गई? दोबारा से जीवित हो जाना, पुनर्जागरण इसे कहते हैं, रिवाइवल कह सकते हैं आप। तो जीवित हो गई।
क्या जीवित हो गई? Unpleasant memories and stirred childish fears, वो मेरी पुरानी बुरी यादें फिर से ताज़ा हो गई और उन यादों को, चाइल्डिश फियर्स को, बचपन के उस डर को स्टर्ड अप कर दिया। स्टर्ड अप का मतलब होता है झकझोर कर देना, दोबारा से रोम रोम खड़ा कर देना, रोम रोम खड़ा कर देना, ठीक है। But in a little while I gathered confidence, तभी फिर मैंने अपना थोड़ा सा कॉन्फिडेंस गदर किया, लिटिल वाइल थोड़ा सा अपना कॉन्फिडेंस गैदर किया। I paddled with my new water wings, मैं पैडल करते हुए उन वाटर विंग के साथ, वॉचिंग द अदर बॉयज, मैंने दूसरे लड़कों को पानी में तैरते हुए देखा, पैडल किया। क्या कर रहे थे? छप छपा रहे थे पानी के किनारे बैठकर, मतलब पूल के किनारे बैठ करके पानी में छप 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 कर रहे थे। And trying to learn by aping them, और मैं कोशिश कर रहा था उनको एप करते हुए। एप का मतलब क्या होता है बेटा? नकल करना। एप का मतलब ऐसे क्या होता है? लंगूर। लंगूर क्या करता है? नकल करता है। इसलिए एप वर्ड का मतलब यहां नकल करने से निकाल लिया गया। Ape, A P E, ape, this is the langur, और उसका ही मतलब होता है नकल करना, क्योंकि एप क्या करता है? बहुत से लोग वो नकल करता है बहुत से लोगों की, या जो भी इसके सामने करेगा ओ, ओ वही कहेगा ओ, और बहुत बुरी तरीके से चढ़ाता है, गंदे तरीके से। हाँ, कभी देखना जू में जाना, पता चल जाएगा। I did this 2 and 3 times on different days. I did this 2 और 3 टाइम्स, मतलब मैं, मैं 2 या 3 बार करता था अलग अलग दिनों पे। मैंने कई बार ऐसा किया। वो just beginning to feel at ease, सिर्फ और सिर्फ मैंने इजीनेस फील करने के लिए ऐसा करना उचित समझा, ताकि मुझे ये एहसास हो कि नहीं सब कुछ, सब कुछ everything is fine. Just beginning to feel is in the water when the misadventure happened. तभी मेरे साथ एक मिस एडवेंचर घटित हो गया, एक दुर्घटना हो गई। कौन सी दुर्घटना थी? Let's see. I went to the pool when no one else was there. मैं पूल की तरफ गया जब वहां पर कोई भी नहीं था। नो वन एल्स देयर, वहां पर कोई भी नहीं था। The place was quiet. Quiet का मतलब एकदम शांति शांति शांति, मतलब सन्नाटा था, कुछ भी नहीं। The water was still, water कैसा ठहरा हुआ, पानी कैसा था, ठहरा हुआ। And the tiled bottom was as wide, जो टाइल्ड बॉटम था, बॉटम का मतलब जो पूल के नीचे का हिस्सा, मतलब जमीन था ना जिसमें भरा था, तो वो इतना सफेद था, टाइल्ड लगा हुआ। टाइल का मतलब समझते हो, टाइल्स जो आपके यहाँ आते हैं ना, कजारिया के टाइल, वही टाइल, उसी टाइल को टाइल्ड कर दिया गया तो वर्ब बना दी गई, और उसी का थर्ड फॉर्म को एडजेक्टिव माना जा सकता है, है ना। तो मैंने अपने घर को, मैंने अपने घर में टाइल लगवा लिए, तो अब आप वहां लगवाने की इंग्लिश अलग ना करके आप कह सकते हैं टाइल्ड करवा लिया अपना घर, है ना। टाइल का third form second form tiled होगा। तो उसका जो बॉटम था was as white as clean as bath tub. कितनी कैसे था, एकदम बाथ टब। आपने देखा होगा बड़े बड़े घरों में बड़े लोग, अमीरों की बातें, हम लोग तो वैसे ही मग से और बाल्टी से उंडेल लो उसी में, वही हम लोग के लिए टब है, उसी में बैठ जाओ। लेकिन अमीरों बड़े बड़े घरों में बाथ टब होता है, और खास से देखा होगा टीवी पे दिखाते हैं बेटा, है ना, वो लक्स, लक्स जब आता है एड तो उसमें देखा होगा ना बाथ टब में, हाँ एक्ट्रेस लोग जो है दिखाती हैं।
तो बाथ टब उसमें इस, इतना सफेद था जैसे कि bath tub. I was timid about, मैं थोड़ा सा हिचकिचाया, टिमिड हुआ, घबराया, डर, डरपोक को टिमिड कहा जाता है। कायर को भी आप कह सकते हैं टिमिड, हेजिटेटेड पर्सन को भी आप कह सकते हैं टिमिड, या आप कह सकते हैं, अ, चिकन हार्टेड, इसका एक, एक, एक सिनोनिम है चिकन हार्टेड। चिकन हार्टेड का मतलब कैसे, मुर्गे जैसा दिल। हाँ, मुर्गे जैसा दिल का मतलब चिकन कितना छोटा सा मासूम सा बच्चा होता है ना, है ना, और उसको कहते हैं ना चिकन, मुर्गे के बच्चे को या मुर्गे को, तो वो बहुत ही कमजोर होता है, इसीलिए कमजोर व्यक्ति, कायर व्यक्ति, डरपोक व्यक्ति को चिकन हार्टेड कहा जाता है। ये एक फ्रेज है, याद रखना। अबाउट गोइंग इन अलोन, मुझे बड़ा डर लग रहा था, हेजिटेट हुआ। So I sat on the side, तो मैं बैठा रहा। कहां पर? Of the pool to wait for others, मैं दूसरों का इंतजार करता रहा कि कोई आए उसके साथ जाए, कोई आए तो उसके सामने जाए, नहीं हम पता डूबे लगे तो हमको बचाई कौन। तो इसलिए हमने सोचा कि जरा बैठे रहो यार, कुछ देर तक बैठे रहो, कोई आ जाएगा तब जाएंगे। ये मैंने सोचकर बैठ गया। ये सारी बातें विलियम सी डगलस कर रहे हैं आपसे। I had not been there long when I came a big bruiser of boy. मुझे ज्यादा देर नहीं हुई थी। I had not been there, I had not been there का मतलब मुझे ज्यादा देर नहीं हुई थी वहां पर। Long when in a came, when क्या लिखा हुआ है, just give me 1 minute, let me check it out. ये है तो सेंस तो आ रहा है, लेकिन हम आपको सही वर्ड बता देते हैं। What is this? Hmm, just give me 1 minute boy. Hmm, okay, ये लिखा है bruiser boy when in come, in came, लिखा तो सही है, इन केम थोड़ा सा हमें अजीब गरीब लग रहा है। तो मुझे ज्यादा देर नहीं होती जब एक आदमी आ गया, एक लड़का आया, अब ब्रूजर, अब बिग ब्रूजर मतलब हट्टा हष्ट पुष्ट एकदम लहीम शहीम मेरी तरीके से, हाँ लंबा चौड़ा एकदम बल्ले बल्ले जैसे मेरे हैं। अब big bruiser of a boy probably 18 years old, लगभग वो 18 साल का था मेरी जैसे, है ना, हम 18 के हैं। He had thick hair on his chest, he had thick hair, बहुत ही गाढ़े गाढ़े, थिक का मतलब ऐसे गाढ़ा होता है, थिक का मतलब यहाँ घने भी है, गाढ़ा, अब घना, क्या गाढ़ा क्या घना, तो अब देखो वर्ड के मतलब समझो। थिक हेयर, भाई हेयर होंगे तो गाढ़े होंगे नहीं, वो घने हो सकते हैं, जैसे जंगल घने होते हैं, तो उसके चेस्ट पे बड़े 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 से बाल। And he was a beautiful physical experiment specimen, और एक वो एक अच्छा उदाहरण था, हष्ट पुष्ट व्यक्ति होने का एक अच्छा उदाहरण था, मतलब एक अच्छा खासा पर्सनालिटी थी बॉडी बिल्डर होने की। With legs and arms that showed rippling, उसके जो मसल्स है एकदम रिपलिंग कर रहे थे, घुमावदार, मतलब ऐसे नहीं, ऐसे कट्स, कट्स होते हैं ना, कट्स वही ऐप जैसे मेरे हैं, सिक्स पैक एप्स दिखा देंगे भी तो 8 ठो निकलेंगे। ही येल्ड, चिल्लाया, हाय स्किनी, बोला हे पतले दुबले आदमी।
How would you like to be ducked? तैरना है क्या तुम्हें? यही बोला उसने, डक, डक का मतलब क्या होता है बेटा? डक बत्तख होती, डक का मतलब क्या? बत्तख होती, बत्तख क्या कहते हैं? फिर ऐसे करके अंदर जाती है, डुबकी लगाती है, वहीं से डक का मतलब निकाल लिया गया। तो भी डक का मतलब घुसना है क्या पानी में, तैरना है, बताओ। अब इतना ही बोला उसने, ये बोलते ही मुझे क्या किया, उठा करके फेंक दिया। With that he picked me up, मुझे उठाया, picked me and up and tossed me into the deep water, उठा करके घुमा होता तरीके से भन से फेंक दिया। And I landed in a sitting position, और मैं सिटिंग पोजीशन में जाके धीरे धीरे सिटिंग पोजीशन में, सिटिंग पोजीशन मतलब जिस पोजीशन में बैठा था, पैर मेरे मुड़े तो उसी पोजीशन में जी नीचे जाने लगा। स्वालोड वाटर, पूरी तरीके से मैंने गड़प पानी अंदर, and went at once to the bottom, and went at once, went at once अचानक से to the bottom. I was frightened, मैं डर गया, but not yet frightened out of my wits, भाई इतना भी नहीं डर गया, जा-, ज्यादा ज्यादा नहीं डरे थे, डर गए थे लेकिन हाँ होश था हमको, विट्स मेरी जागरूक थी। विश जो विट्स होती है मतलब आपकी कॉन्शियसनेस, आपका सचेतता, यही कहेंगे, हाँ मतलब अन, जो आपका होश, होशो आवाज, हाँ होशो आवाज। On the way of down I planned, जब मैं नीचे जा रहा था तो मैंने प्लानिंग करी, यार देख मतलब नीचे जा रहा हूँ वहां प्लानिंग मतलब दिमाग चलेगा, किसी का कोई डूब रहा होगा उस टाइम दिमाग चलेगा। आप में से ज्यादा बच्चे कहेंगे हाँ सर वहां सर एकदम एकदम भौचक्के जाते उस टाइम थोड़ी एकदम हम सोचे कहाँ थे, पहले बताते तो हम कर लेते। यही है आपके सफलता का एक छोटा सा एलिमेंट। यदि आप किसी मुसीबत में पड़ जाएं तो उस टाइम पर आप अपना होश हवास न खोएं, क्योंकि मुसीबत से निकलना हड़बड़ाहट में नहीं हो सकता। आप अपना कॉन्शियस का यूज करें, माइंड का मतलब जो आपकी मेंटल एबिलिटी है उसका प्रयोग करें। उसका प्रयोग करके आप किसी भी बड़ी मुसीबत को बा-, हरा सकते हैं और बाहर निकल सकते हैं। किसी भी मुसीबत में पड़ने से पहले इंसान डर जाता है। जब वो मुसीबत में पड़ता है और आधे से ज्यादा इंसान मर इसीलिए जाता है, जैसे पानी जैसी चीजों में, आग जैसी चीजों में घर पे आग लग जाए, क्योंकि वह हड़बड़ा जाता है, वो अपने दिमाग का इस्तेमाल न करता है। समझ रहे हैं? जैसे घर में आग लग जाने पर सबसे पहले लोग पानी दौड़ते हैं आग बुझाने के लिए। पहले अगर आप कहीं पर शॉर्ट सर्किट हुआ है तो पहले तो आप जो मेन प्लग है उसको बंद करो, उसको बंद ही नहीं करना है, और जिस वजह से हादसे और बढ़ते हैं, करंट और मार देगा उसमें, ठीक है। डूबते टाइम पर हम लोग ये सोचते हैं क्या बोले क्या होगा, हाँ मरे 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 मरे, मरना तो है ही है, मर जाओगे तो क्या कोई स्पेशल चीज थोड़ी, कोई कौन मर सकता है भाई, भगवान ने जी पैदा किया है तो भगवान जीवन ले भी लेगा। मरने से बचा कैसे जाए?
वो सिंपल है, हम भी कह रहे हैं, वो हम भी वैसे ही करेंगे जैसा हम समझा रहे हैं, लेकिन फिर भी अगर हम हम इन चीजों को अगर हम लोग ध्यान रखें कि हमें अपना कॉन्शियस, अपने विट्स को खो नहीं देना है। मतलब ये कि अगर आप पानी में गए हैं तो जाहिर है सबसे पहली चीज तो यही होती है कि इंसान कम से कम एक से डेढ़ मिनट तक पानी के अंदर नाक बंद करके रह सकता है। नाक बंद करने का मतलब यह नहीं होता है कि इसे नाक बंद करना हुआ, नाक बंद करने का मतलब होता है सांस ना लेना। तो एक से डेढ़ मिनट तक, उस एक से डेढ़ मिनट में आप अपनी स्ट्रेटेजी तैयार करें। लेकिन जैसे ही लोग पानी में गिर जाते हैं, बहुत से लोग बाई चांस, तो वो घबरा करके उनके मस्तिष्क का जो वर्किंग प्रोसेस होता है वो स्टॉप हो जाता है। और जब आपका माइंड काम करना बंद कर जाएगा, कुछ भी हो बेटा, जितने पहलवानों मरना तय है, क्योंकि आपका ये, ये काम करना बंद कर गया। हाथ पैर, सोचना, बोलना, सूंघना, ये सब दिमाग से ऑपरेट होते हैं और दिमाग का जीवित रहना बड़ा आवश्यक होता है। तो दिमाग का जीवित होना बहुत जरूरी है, इस चीज को हमेशा ध्यान रखेंगे किसी भी तरह की मुसीबत में, इस बात को, है ना। हाँ चलिए, तो मैं इतना बेहोश नहीं हो गया था। On the way of down I plan, मैं, मैं, मैंने जब मैं नीचे जा रहा था तो मैंने प्लानिंग करी। When my feet hit the bottom, जब मेरा पैर बॉटम को हिट करेगा, छुएगा, बॉटम मतलब नीचे गहराई में जाएगा, I would make a jump, मैं लंबी सी जंप लूंगा, कम टू द सरफेस, मैं ऊपर आ जाऊंगा, लाई फ्लैट ऑन इट, मैं ऊपर तैरने लगूंगा, and pedal to the edge of the pool, और धीरे धीरे मैं पूल के किनारे आ जाऊंगा। ये मैंने सोच लिया था। अभी मैं नीचे पूरी तरह का पहुंचा नहीं था। विलियम डगलस कह रहे हैं अभी मैं नीचे पहुंचा नहीं था, ठीक है। हम लोग किसी भी चीज पे झटका या कोई भी धोखा होने पर, जीवन में कोई भी मुसीबत पड़ने पर हम लोग ये सोचने लगता है बाप रे कैसे हुआ, हाँ पागल जो होएगा उसके ऊपर क्या सोचना, जो हो गया उसको नहीं सोचना है, अब आगे क्या करना उसको सोचना चाहिए। और 99% लोग यही सोचते हैं कि अरे बाप तुमने, तुमने मुझे, तुमने मुझे धोखा दिया, उतनी देर में तो मर जावे। अरे धोखा बाद, बाद में बदला ले लेना बेटा, बाद में से आंखें दिखा लेना, बाद में गरिया लेना, पहले तो ये समझ लेना है ना कि हमें अब इस एक मिनट के अंदर अपने जीवन को बचाना कैसे, चाहे किसी भी तरीके की मुसीबत हो। तो पहले बाहर निकलने की स्ट्रैटेजी बनाइए, उसके बाद फिर बदला लेने की रिवेंज, व्हाटएवर जो भी आप समझना चाहें। व्हेन माय फीट हिट, तो ये सारी प्रोसेस मैंने सोच ली है ना। अब उसके बाद क्या करा है, it seemed long way down, बड़ा लंबा रास्ता था भाई नीचे जाने का, बड़ा लंबा रास्ता था। ऐसा होता है कि, हम्म, जब मुसीबत में होता है इंसान के दिन खराब होते हैं तो एक एक पल, एक एक घंटा, एक एक दिन के बराबर कटते हैं, है ना। तो इस तरह उसकी तो मौत आ रही थी। तो उसने कहा it seemed a long way down, बड़ा लंबा रास्ता था। Those 9 feet were more like 90, वो 9 फीट जो है मुझे कैसे दिखाई दे रहे थे, 90 के समान। And before I touched bottom my lungs, and before I touched bottom my lungs, मैं बॉटम टच करने से पहले ये महसूस करने लगा था कि my lungs were ready to burst, मेरे जो फेफड़े थे ये बोल रही हैं, ये बोल जाइए, ये बोल जाएंगे भाई अब। But when my feet hit the bottom, लेकिन फिर भी जब भी जब मेरे पैर नीचे बॉटम पे टच हुए, I summoned, I summoned all my strength, मैंने अपनी सारी ताकत, सारी शक्ति को कलेक्ट किया, समन किया। समन का मतलब कलेक्ट करना, यहां पर समन का वैसे शासनादेश होता है, आ, जो आदेश आते हैं कोर्ट की तरफ से, खासतौर से किसी पुलिस विभाग की तरफ से, सरकारी आ, कोई आदेश आता है उसे समन कहा जाता है। किसी भी व्यक्ति के लिए कोई नोटिस आता है उसे हम समन कहते हैं। यहां पर समन का मतलब कलेक्ट करना है बेटा, यहां ध्यान रखना, इकट्ठा करना, ठीक है। Collect all my strength and made what I thought, मैंने अपनी सारी ताकत एकजुट करी, इकट्ठा करी और मैंने वही किया जो मैंने सोचा। And made what I thought, मैंने वही सोचा। Was a great spring upwards, झटके से मैं ऊपर आया। I imagine I would bob to the surface like a cork, मुझे लगा जैसे कि मैं ऊपर आकर के कॉर्क की तरीके से जो है ऊपर तैरूंगा, कॉर्क की तरीके से। कॉर्क क्या है? जो बार्क होता है, बार्क क्या होता है? जो ट्री का बाहरी हिस्सा, जैसे मान लीजिए एक पतली सी चादर टाइप की है ना, तो अब जब जो ट्री का बाहरी हिस्सा होगा या लकड़ी का कोई भी लॉग होगा वो डूबता नहीं पानी में, और ऊपर ऊपरी हिस्सा अगर है, जैसे नाव का जो हिस्सा बनाया जाता है वो इस तरीके से बनाया जाता है ताकि वो डूबे ना, है ना, इस तरीके से। तो एक कॉर्क की तरीके से मैं ऊपर आकर सरफेस पर तैरने लगूंगा। Instead I came up slowly, मैंने सोचा तो ऐसे ही था लेकिन मैं बहुत ही स्लोली स्लोली आया। मैंने जंप तो ली नीचे से, लेकिन वो जंप इतने बड़े पानी में, और फिर वो 11 साल का बच्चा या 10 साल का बच्चा कितनी ताकत लगा लेगा उस जंप में, है ना। तो मैं बहुत ही स्लोली स्लोली ऊपर आया। I open my eyes and saw nothing, मैंने अपनी आंखें खोली, आंखें तो खोली लेकिन खुली नहीं। खुली का मतलब आंखें खोलने का मतलब तो हुआ ना कुछ दिखाई दे, कुछ दिखाई भी नहीं करे, तो इसका मतलब चारों तरफ पानी ही पानी, कुछ भी नहीं पानी के अलावा। तो आंखें तो खोल ली हमने। उसके बाद but water, water that had a dirty yellow tinge to it, हर तरफ पानी पानी जो कि हल्का हल्का पीला पीला भद्दा भद्दा सा था कलर में। आई ग्रू पैनिकली, मैं एकदम हड़बड़ा गया, पैनिक हो गया। पैनिक का मतलब होता है घबरा जाना। I reached up as if to grab a rope. I reached up, मैं धीरे से ऊपर जब उठ रहा था तो ऐसे मैंने झटके से ग्रैब करने की सोची rope, and my hands clutched only water. मैंने सोचा लो रस्सी पकड़ लें, जैसे कहते डूबते को तिनके का सहारा, उसे लगा कि मैं कुछ पकड़ रहा हूं, रस्सी पकड़ लें, बट हाथ में क्या आया? हाँ वही आया, मतलब पानी आया, ठीक है। I was suffocating, मैं सफोकेट करने लगा। सफोकेट मतलब होता है घुटना, दम घुट जाने को सफोकेशन कहते हैं। जब आप सांस न ले पाए, है ना, गले में धुआं भर जाए या पानी भर जाए तो सांस नहीं आ पाती, तो उसे हम सफोकेट कहते हैं। I tried to yell, मैंने चिल्लाने की बड़ी कोशिश की, चिल्ला रहा था बेचारा इस तरीके से, ठीक। तो हंसना नहीं बेटा इस पर, मतलब इसलिए बताते हैं ताकि आप समझ सके। येल का मतलब होता है श्रिल, श-, अ, श्रा-, श-, क्या बोलते हैं, एक श्रिल आवाज निकलती है जब हमारे गले से, उसे हम येलिंग कहते हैं। जब कभी आप बुरा सपना देखते हैं तो बुरे सपने में भी आपको ऐसा लगता होगा कि आप चिल्ला रहे हैं, चीख रहे हैं, मम्मी पापा को बुला रहे हैं, दरवाजे को खोलने के चाह रहे हैं, आप हाथ कोशिश कर रहे हैं, लेकिन जो है वो पूरा नहीं हो पा रहा है। और उस टाइम पर आपको जो निगेटिव आत्माएं होती हैं, नकारात्मक जो शक्तियां होती हैं, जिन्हें हम चुड़ैलें कह सकते हैं, चुड़ैलें बहुत बुरी होती हैं भाई कसम से, अगर चुड़ैलों को देख ले भाई पता नहीं हाँ क्या क्या हो जाए। तो एक नहीं दसियों बार हमारे साथ होगा। बंद कमरे में कभी आप सोइए तो कभी हॉरर मूवी मत देखिएगा, हम भी आज देख लेते हैं तो हम भी आप डर जाते हैं, और आज भी चिल्लाते हैं तो पता चलता है मेरा मुंह बंद किया जा रहा है, हम आगे बढ़ रहे हैं तो हमें घसीटा जा रहा है। और ये एक्सपीरियंस खुद का पर्सनली है और सच है, ये झूठ नहीं हो सकता, क्योंकि पढ़ा रहे हैं, टीचर हैं, तो यहाँ सिर्फ मजा नहीं है, साथ में कुछ फैक्ट भी है। तो ऐसी नकारात्मकता दिमाग में लेकर जब आप कभी सोते हैं तो यही आता है। जब आप ये तो आप सोचते हैं हम चिल्ला रहे हैं, मतलब आपको एक भूत दिख रहा है, एक चुड़ैल दिख रही है, और उस टाइम पर आप चिल्लाएं तो आपकी आवाज निकलेगी नहीं। आप चिल्लाने की कोशिश खुद कर लीजिए, आप मुंह खोलिए, लेकिन आपका मुंह खुलेगा और ऐसा लगेगा जैसे आपको कोई अपने अंदर समाये ले रहा है। ये एक्सपीरियंस कर लेना बेटा, सच बता रहे हैं। कभी रात में भयंकर फिल्म देखना, और मतलब ये नहीं कि अब सर को चैलेंज करना है, सर हम नहीं डरे, तुम नहीं डरे थे, ये सब नहीं करना है। एकदम नॉर्मली, नॉर्मल एकदम ये जनरल वे में होता है, जैसे आप जिस बात पे ध्यान ना दें ऑटोमेटिकली ये हो जाता है। कभी-कभी आप इतना डर जाते हैं और इस तरह से कई बार ऐसा हो चुका है कि हमने दरवाजा खोलने की सोची, पता चला दरवाजा ही नहीं खुल रहा है। अब अचानक से जब एकदम दम घुटने लगता है तो अचानक से आप जो आपने फिल्मों में देखा होगा करके उड़ जाती है ना हीरोइनें खासतौर से, हाँ, और लड़कों को तो बड़ी कमी आते हैं ख्वाब इस तरह के, हीरोइनों को, हीरोइनें खास तौर से उड़ जाती हैं, आधी चादर ढकी होती है ऐसे उड़ जाती हैं, हाँ, फिर वो पानी पीते हैं बगल में बड़े आदमी। हम लोग क्या तो <laughs> हम लोग यहाँ तो डर के मारे भागते हैं पहले कमरे से बाहर, पानी वानी तो गया बाहर में, उसको हाथ हाथ फेंक करके, तो वो लोग पानी पीती हैं, बगल में लैंप जला लगता है और उसको जलाती हैं। हम लोग के यहाँ तो स्विच बोर्ड होता है, बेड से कम से कम पाँच मीटर की दूरी पर वहाँ जाना पड़ता है, वहाँ जाए कौन, डर लगेगा, ये सारी चीज़ें होती हैं। I am just sharing this to get entertained and be aware of such kind of situation. Okay, suffocating, I tried to yell, मैंने चिल्लाने की कोशिश करी, but no sound came out, लेकिन कोई भी आवाज ही नहीं निकली। Then my eyes and nose came out of the water, तभी मेरी आंखें और जो है नाक थोड़ी सी ऊपर आई, पूरा मुंह नहीं आया, थोड़ा सा भाई नाक को सांस लेने के आवश्यक है, पानी से बाहर आए, पानी में सांस के लिए मछली तो है नहीं हम लोग, बट नॉट माई माउथ, मेरा मुंह पूरा ऊपर नहीं आया, थोड़ी सी नाक और, और आंखें बाहर आ गई, ऊपर आ गई पानी के, है ना।
चलो एक स्लाइड थोड़ा सा और देख लें, उसके बाद वीडियो को एंड करेंगे आगे। I floated at the surface of the water, मैं एकदम <coughs> पानी पर आया और संघर्ष करने लगा। यहां पर एक फ्रेज आया ना, I floated at the surface of the water का मतलब हो गया I was struggling at the surface of the water. Floated का मतलब यहां पर स्ट्रगल है बेटा। I floated at the surface of the water, swallowed and choked, पूरी तरीके से चोक कर गया था गला, स्वालो मतलब पूरी तरीके पानी अंदर जा चुका था। And tried to bring my legs up, और मैं अपने पैरों को ऊपर करने की कोशिश कर रहा था, लेकिन होगा कैसे? आपका आधा दिमाग तो डर में लगा है और आधा दिमाग पे आप अपनी ताकत यूज कर रहे हैं, तो दिमाग का पूरी तरीके से कॉन्शियस होना बहुत जरूरी है, क्योंकि दिमाग से सिग्नल जाता है। साइंस बताती है ऐसा कि माइंड से ही सारे जो है हमारे, हमारे पूरी बॉडी के स्ट्रक्चर जो है वो कनेक्ट है और ये हमें सिग्नल देता है। हमने कहा बोलो तो हम बोल रहे हैं। अभी हमारा दिमाग, हम, हम सोच लें अगर कि हमें नहीं बोलना है तो हम नहीं बोलेंगे। हमने कहा यार ये उंगली ऐसे करो, ये उंगली करो, तो ये दिमाग बहुत तुरंत तुरंत जो है इंस्ट्रक्शन देता है। तो वो अपने पैरों के ऊपर कर रहा है, but they hung as dead weights, ऐसा लगा जैसे वो लटक गया, एकदम मरी हुई निर्जीव वस्तु तरीके से वो लटकी हुई थी। पैरालाइज्ड, ऐसा कैसा लग रहा था? पैरालाइज, जैसे लकवा अकवा मार गया भाई, रिजिड हो गई, एकदम कड़ा हो गया। A great force was pulling me under, एक, एक, एक ऐसी शक्ति मुझे अंदर की तरफ खींच रही थी। आप सोच सकते हैं, आप चिल्ला रहे हैं बचाओ बचाओ, like this, and you were getting pulled under water, और पानी के अंदर आपको घसीटा जा रहा हो। आई स्क्रीम, मैं चिल्लाया, but only the water heard me. वहां चिल्लाहट बाहर निकले तब ना, मैं चिल्ला तो रहा था लेकिन पानी हंसत रह गया है, ना सुनने दे तो का किसी का भाई, जाहिर सी बात है पानी के बाहर आवाज जा ही नहीं रही है। तो सिर्फ और सिर्फ अगर कोई सुन रहा था, द वाटर हर्ड मी, सिर्फ पानी मुझे सुन रहा था, आवाज बाहर ही नहीं निकल रही थी। और you had started on the long journey back to the bottom of the pool, फिर से मैं नीचे जाने लगा, and that was another journey going to down, पूरी तरीके से नीचे की तरफ जाने लगा। एक बार फिर से एक नई यात्रा नीचे की तरफ जाने की स्टार्ट हो चुकी थी। यहां तक आई होप समझ में आया होगा। तो विद दिस होप कि मजा आया एक्सप्लेनेशन में। मजा क्या मतलब, हम कुछ नया थोड़ी बता रहे हैं चटनी वटनी, है ना, लेकिन जो है लिटरेचर को ग्रामर के हिसाब से कनेक्ट करते हुए पढ़िएगा तो हमेशा आपको अच्छा भी लगेगा और कुछ नया सीखने को मिलेगा। सो जल्दी ही आपकी इसकी सेकंड वीडियो भी आपको मिल जाएगी। आज की इस वीडियो को हम लोग यहीं पर समाप्त करेंगे। आज की इस वीडियो में इतना ही। सो करते हैं भाई, कर दें। <coughs> हम्म, तो थर्ड चैप्टर बेटा शायद इसका पेज नंबर chapter 3 जो लिखा हुआ है, आई थिंक इसका पेज नंबर हमें कट गया है, हम अपने कंप्यूटर महोदय से कह देंगे कि इसको सही कर दें, ठीक है। जिसको जिसको मजा आया हो कमेंट जरूर करेगा एक्सप्लेनेशन के बाद, कहाँ पर क्या गलती हमने करी है, कुछ गलती करी है तो माफ़ करिएगा, अगर नहीं करी है तो थम दीजिएगा, ठेंगे वाला नहीं अच्छा वाला, ठीक। चलिए, thank you so much for coming online, stay connected to us, let's wait for the next video lecture. Stay home, be safe, thank you so much.